Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे सॉफ्ट, मसालेदार और टेस्टी कुलचे, दिल्ली के फेमस कुलचे। आज हम इन कुलचों को घर पर ही बनाकर तैयार करेंगे। चलिए फिर फटाफट हम इसे तैयार कर लेते हैं। कुलचे बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कटोरे में हम लेंगे मैदा। इसमें हम डालेंगे दो टेबल स्पून बड़े चम्मच से आटा। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बेकिंग सोडा, यानी कि मीठा सोडा। एक चम्मच डालेंगे ऑयल। दो चम्मच डालेंगे पिसी हुई चीनी डालेंगे शुगर, दो चम्मच। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार और इसमें डालेंगे हम दही। दही हम डालेंगे आधा कटोरी। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसमें हम डालेंगे दूध। दूध हमने लिया एक कटोरी, थोड़ा सा इसमें डालकर हम इसे मिक्स कर लेंगे। इसे ही थोड़ा थोड़ा डालकर हम सभी दूध को डालकर हम इसे मिक्स करते हुए इसका डो तैयार कर लेंगे। और इसमें हम थोड़ा सा दही के अंदर पानी थोड़ा ऐड करेंगे, थोड़ा सा इसी के अंदर ही डाल देते हैं और इसका एक डो हम तैयार कर लेंगे। डो हमारा बिल्कुल सॉफ्ट रहेगा। और ये देखिए डो हमारा तैयार है। अब हम इसे ढक कर 20 मिनट के लिए रख देते हैं और 20 मिनट बाद हम इसे चेक कर लेंगे। 20 मिनट हो गए हैं। चलिए अब हम डो को चेक कर लेते हैं। डो हमारा बहुत ही अच्छा बना है और ये बिल्कुल फूल गया है डो। अब हम इसे एक बार और इसे मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए डो हमारा बहुत ही अच्छा बना है और इसके ऊपर हमने थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है। अब हम इसकी लोई तैयार कर लेंगे। हमने इसकी लोई तैयार कर ली है। अब हम लेंगे मैदा। मैदा को हम इसके ऊपर लगा लेंगे थोड़ा सा और इसे हम बेल लेते हैं। अब हम इसके ऊपर थोड़ी सी कलौंजी डालेंगे और इसे वापस हम बेल लेंगे। इस तरीके से हमने कुलचे को बेल कर हमने तैयार कर लिया है। अब हम लेंगे एक पेन। हमारा पेन जो है गर्म हो गया है। अब हम लेंगे कुलचे को और कुलचे के एक साइड हम लगा लेंगे पानी। इसके चारों तरफ हम पानी लगा लेंगे और इसे हम पेन के ऊपर रख देते हैं। कुलचे के चारों तरफ हम पानी डाल देंगे थोड़ा थोड़ा सा और इसके ऊपर हम कैप लगा लेते हैं और इसे हम ढक कर दो से तीन मिनट तक हम इसे पकने देंगे और इसके बाद हम इसे चेक कर लेते हैं। और ये देखिए पीछे की साइड से हमारा जो कुलचा है बहुत ही अच्छे से सिक गया है। अब हम इसे आगे से भी इसे अच्छे से सेक लेंगे।
चलिए दूसरी साइड से भी हम इसे पलट लेते हैं। इस तरीके से हमने कुलचे को बनाकर तैयार कर लिया है। कुलचा हमारा बहुत ही अच्छा बना है, बिल्कुल सॉफ्ट है। अब हम दूसरा कुलचा भी इसी के तरीके से ही बनाएँगे और इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसके ऊपर कैप लगा लेते हैं और इसे हम दो से तीन मिनट बाद हम इसे चेक कर लेंगे और इसे पलट देते हैं। दूसरा कुलचा भी हम इसी तरीके से हमने बनाकर तैयार कर लिया है। दूसरा कुलचा भी हमारा बहुत ही अच्छा बना है। इसी तरीके से हम सभी कुलचे को बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम उसी पेन में ऑयल डालेंगे एक टेबल स्पून बड़े स्पून से और इसके ऊपर हम डालेंगे कुछ मसाले। हमने लिया है थोड़े से गरम मसाले और गैस के फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे, जिससे हमारे मसाले जो है बिल्कुल जलेंगे नहीं। और इसके ऊपर हम डालेंगे मैगी मसाला का एक पैकेट पूरा हम इसके ऊपर डाल देते हैं। और इसके ऊपर हम डालेंगे चिली पाउडर डालेंगे, गरम मसाला डालेंगे और इन सभी चीज़ों को डाल के हम अच्छे से इसे थोड़ा सा हम फैला देंगे ऑयल को। इस तरीके से हमारा जो मसाला है बिल्कुल रेडी है। और इसके ऊपर हम डालेंगे धनिया के कुछ पत्ते, सूखे हुए धनिया के पत्ते हैं, इसे हमने इसके ऊपर डाल दिया है। आप चाहे तो ताज़े भी डाल सकते हैं। और इसके ऊपर हम रखेंगे कुलचे। कुलचों को हम इसके ऊपर रख देंगे और इसे हम दोनों साइड से मसाले को पलटते हुए हम इसे तैयार करेंगे। देखिए बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा हमारे कुलचे, मसालेदार और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी। अब हम इन सभी चीज़ कुलचों को इसी तरीके से पलटते हुए मसालों के साथ हम इसे बनाकर तैयार कर लेंगे और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। हमारे मसालेदार कुलचे बनकर तैयार हो गए हैं। बहुत ही अच्छे बने हैं, बिल्कुल सॉफ्ट बने हैं। आप सभी इसे ज़रूर एक बार बनाइएगा। अगर आप सभी को मेरा यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.